आपने महाभारत में दानवीर कर्ण को देखा होगा। कर्ण जो दान पुण्य के लिए जाने जाते थे, जो बिना कुछ सोचे किसी को भी कुछ भी दान दे देते थे, बस एक बार मांगने की जरूरत होती थी, लोग मांगते थे और वो बिना सोचे समझे दान दे देते थे। यहाँ तक कि कवच और कुंडल भी उन्होंने दान दे दिया था। हालाँकि अब सोच रहे होंगे कि आज हम दानवीर कर्ण का जिक्र क्यों कर रहे हैं। कोरोना महामारी चल रहा है और ऐसे में तमाम लोग आजकल दान पुण्य कर रहे हैं, इसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर डाल भी रहे हैं। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आती है जो चर्चा का विषय बन जाती है। कुछ ऐसी ही तस्वीर सामने आई है बीजेपी के नेताओं की। बीजेपी के नेता आजकल दानवीर बने हुए हैं और यह अवसर था प्रधानमंत्री के कार्यकाल के सात साल पूर्ण होने पर। जब प्रधानमंत्री के सात साल कंप्लीट हो गए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो कार्यकाल है वह सात साल पूरा हो गया, तो इस अवसर पर बीजेपी की तरफ से कैंपेन चलाया गया कि तमाम गांवों में जाकर लोगों की मदद की जाएगी, उन्हें दान दिया जाएगा, सैनिटाइजर, मास्क या राशन, तमाम तरह की चीजें। लेकिन इसी बीच जो तस्वीर सामने आई है उस तस्वीर को लेकर जमकर लोग गुस्सा भी जता रहे हैं। दरअसल Rohini आचार्य, जो कि लालू प्रसाद यादव की बेटी हैं, उन्होंने एक तस्वीर शेयर किया है। उस तस्वीर में आप देखेंगे कि किस तरीके से एक व्यक्ति को दान देने के लिए कितने लोग लगे हुए हैं। पहले आप वो ट्वीट देखिए, वह तस्वीर देखिए, देख सकते हैं किस तरीके से बीजेपी के कई नेता वहां पर मौजूद हैं और एक महिला है जिसे आ, कुछ दिया जा रहा है दान के रूप में, तो हो सकता है इसमें राशन आ, का सामान होगा और भी कुछ होंगे। लेकिन इस तस्वीर को Rohini आचार्य ने शेयर करते हुए यहां तक लिख दिया कि बेशर्मी की भी हद है, दानवीर कर्ण भी असमंजस में है, हमसे बड़ा ना कोई दानी था, कोई गरीब इतना बड़ा दान कैसे ले जा सकता है, जो दान अनेकों लोग मिलकर नहीं उठा पा रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने एक और ट्वीट किया, उस ट्वीट को देखेंगे, उन्होंने लिखा कि गजब का नौटंकी है भाई, यही है बीजेपी का कमाल, राई को भी पहाड़ बनाकर ऐसे ही प्रचार तंत्र करते हैं, बड़े-बड़े सुरमा भी हैरत में पड़ जाते हैं। तो इस तस्वीर को Rohini आचार्य ने शेयर किया है, जिसमें आपने देखा किस तरीके से एक साथ कई बीजेपी के नेता मौजूद हैं और वो एक पोटली जो है वह एक जरूरतमंद को दे रहे हैं। तो क्या ये फोटोबाजी बेहद जरूरी थी, जहां पर एक जरूरतमंद को देने के लिए इतने सारे लोग एक छोटा सा थैला पकड़े हुए थे। अब इस तस्वीर को लेकर लोग जमकर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। लालू प्रसाद यादव की बेटी ने भी इस पर जमकर बीजेपी नेताओं को खरी खोटी सुनाया है। दानवीर कर्ण को लेकर भी जिक्र कर दिया है। उस दानवीर कर्ण का जिक्र किया गया है जो दान के मामले में आज तक उनसे बड़ा तुलना कोई किसी का किया ही नहीं जा सकता, उनसे तुलना किसी का नहीं किया जा सकता। वह दानवीर कर्ण जिन्हें, जिन्होंने कवच और कुंडल तक दान में दे दिया था। तो आज दानवीर कर्ण को लेकर Rohini आचार्य, उनकी उन्हें याद कर रही हैं और BJP नेताओं पर जमकर प्रहार कर रही हैं। आप बढ़ रहे Headlines Bihar के साथ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।